बॉलिवूर्ड और टीवी शोज की नीज चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें लेटिस नीज सबसे पहले पाने के लिए विकबोस बारा आए दिन सुर्ख्यों में चाहिए रहता है और इसकी एक बड़ी वज़ा है इस शो की कंटेस्टिंट श्री संथ श्री संथ क्रिकेट जगत का एक जानबाना नाम है और इस वज़ाज इनकी फैन फॉलविंग में काफी है इस शो में बतोर कंटेस्टिंट आय कि अपनी एक खाज जगा बना ली है इस शो में श्री संथ कुछ न कुछ ऐसा कर जाते है जिससे कि वो चर्चा में बनी रहते हैं पहले दिन से ही श्री संथ कभी घर से भागने की कोशिश को लेकर सुर्खियों में रहें तो कभी अडियल रवाईये को लेकर घर के बाकी कंटेसन से उनका विवाद होता रहा दीपक ठाकुर और सुर्विराना के बीच हुए एक कैप्टेंसी टास्क, ब्रेकिंग यूस टास्क के दोरान श्री संथ ने कुछ ऐसा कहा जिसके बाद हुए एक बार फिर से चर्चाओं में आ गए इस टास्क में श्री संथ सुर्विराना को सपोर्ट करते हुए नजर आए श्री संथ सुर्विराना से कहते हैं कि मैं एक रास का खुलासा करूँगा जसके बारे में मैंने आज तक कभी नहीं बोला हरवजन के साथ हुए थपड़कांट पर श्रीसंद कहते हैं आज मैं इस पूरी घटना की सज्जाई बताना चाहता हूं हाँ मैं बहुत जादा उत्तेजित था ये बात मैं मानता हूं मैं बताता हूं कि उस दोरान हुआ क्या था मैच के बाद मैं हाथ मिलाने के लिए हरवजन सिंग के और बढ़ा दूसरी और से हरवजन सिंग हाथ मिलाने की बजाए गाल पर जोरदार बंच मारते हैं और उन्हीं और उसे थपड़ नहीं कह सकते श्री संथ बार बार कहते हैं मैंने इससे पहले कभी इस बारे में बात नहीं की जबकि हर्विजन सिंग लगतार इंटर्विव में इस घटना का जिक्र करते रही जहां एक और श्री संथ कहते हैं कि उन्होंने इससे पहले इस बात का जिक्र किसी से नहीं किया वहीं दूसरी कि आखिर श्रीसंत ने कहा क्या था फराख खान ने श्रीसंत से उस थपड़कांट को लेकर एक सवाल किया था कि जब भी तुम उस वीडियो को देखते हो तुम्हीं कैसा फील होता है तो श्रीसंत ने कहा उस वक्त मुझे इतना कुछ ज्यादा फील नहीं हुआ I was shocked that what just happened मैं बस उस वक्त यह समझी नहीं पाया मुझे लगानी था कि इतना बड़ा इशू हो जाएगा बस रोना आया मैंने रो दिया हमने शाम को साथ में बैटके खाना भी खाया और यह तो होता ही है कि जब हम ड्रे मेरे बड़े भाई ने मुझे मार दिया हो मुझे सच में नहीं लगा था कि इतना बड़ा मीडिया इशू हो जाएगा अगर आपको हमारी यह स्टोरी पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने व्यूज हमें कमेंट करकी जरूर बताएं